है दोस्तों, हम हमारी लाइफ के अंदर काफ़ी बार ये वाक्य सुनते हैं कि पैसों से ही सब कुछ नहीं होता, पैसे के अलावा भी काफ़ी सारी ऐसी चीज़ होती है जिनके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। बट दोस्तों यहाँ पर मैं आपको अपने खुद के लाइफ के एक्सपीरियंस से एक बात बताना चाहता हूँ कि चलिए मान लेते हैं कि पैसों से ही सब कुछ नहीं होता, बट अगर हम देखने जाए रियल लाइफ के अंदर कि पैसे के बिना भी कुछ भी नहीं होता। हमारी लाइफ के अंदर काफ़ी बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहां पर हमें ज़्यादातर पैसों की ज़रूरत पड़ती है। इसके अंदर अगर हम बात करें कि अगर हमें हमारा घर रेनोवेट करना है, होम रिनोवेशन करना है, तो उसके लिए पैसों की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा कहीं पर भी ट्रैवलिंग करना होता है तो भी पैसों की ज़रूरत पड़ती है। और यहाँ तक कि जब भी हमारे लाइफ के अंदर कोई भी मेडिकल इमरजेंसी आती है तो उसके लिए भी हमें पैसों की ज़रूरत पड़ती है। और इनमें से ज़्यादातर टाइम तो हम यही सोचते हैं कि शायद मेरे पास कोई ऐसा तरीका होता जिसकी मदद से अभी मैं वहाँ से पैसे ले लेता। तो दोस्तों इन सभी बातों को अच्छी तरह से ध्यान में रखते हुए आज मैं आप सबको एक ऐसा तरीका बताने जा रहा हूँ जिसकी मदद से आप यहाँ से पाँच हज़ार रुपये से लेके पचास हज़ार रुपये तक का लोन केवल अपना मोबाइल फ़ोन यूज़ करके अपने घर बैठे बैठे ले सकते हो और ये पैसा आपको डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके के बारे में कंप्लीट डिटेल्स बताने से पहले मैं आप सबको कहना चाहता हूं कि इस वीडियो के नीचे कमेंट में जाके जरूर बताइए कि आपकी लाइफ के अंदर कभी वैसा समय आया था जब भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा पैसों की ज़रूरत पड़ी थी, और आप भी आपका खुद का एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो देख लेते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको true balance ऐप के बारे में बताने वाला हूँ। इस ऐप की मदद से आप केवल अपना मोबाइल फ़ोन यूज़ करके यहाँ से पाँच हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार तक का लोन बड़ी आसानी से ले सकते हैं। दोस्तों True Balance R B I regulated entity है। यहाँ पर आपको ट्रू क्रेडिट की मदद से लोन मिल सकता है और इनको आर बी आई की तरफ से ही एन बी एफ सी का लाइसेंस भी प्राप्त हुआ है और इसीलिए ये ट्रू बैलेंस ऐप को हंड्रेड परसेंट ऑथोराइज और उसी के साथ में एक सिक्योर ऐप बनाता है। यहाँ पर आपको पाँच हज़ार से लेकर पचास हज़ार तक का लोन केवल पाँच मिनट के अंदर डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में मिल सकता है और उसके ऊपर आपको पर महीने फाइव परसेंट इंटरेस्ट पे करना होगा। दोस्तों यहाँ से आप जो भी लोन लेते हो उसके लिए ना तो आपको किसी भी तरह की प्रोसेसिंग फी पे करनी है और ना ही किसी भी तरह का पेपर वर्क करना है। यहाँ पर आपको सिंपल के वाई सी करना होगा जिसकी मदद से आपको यहाँ से लोन मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों अभी मैं आपको ट्रू बैलेंस ऐप के बारे में कंप्लीट डिटेल्स बता देता हूँ कि किस तरह इसको आपको अपने मोबाइल में यूज करना है और किस तरह से यहाँ से लोन लेना है। और उसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ मेरी मोबाइल की स्क्रीन पर और सारी चीजें अच्छी तरह से बता देता हूँ। ट्रू बैलेंस का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप प्ले स्टोर पर जाकर ट्रू बैलेंस को सर्च भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पर प्ले स्टोर पर हम आ गए तो इसे हम हमारे मोबाइल में इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना होगा और यहाँ पर अग्री करके कंटिन्यू करना होगा। यहाँ पर आपसे कुछ बेसिक परमिशन मांगेगा जिसको आपको अलो देना होगा।
और उसके बाद में अलाउ देने के बाद आप आगे बढ़ सकते हो। फिर यहाँ पर लैंग्वेज सिलेक्ट करना होगा और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। और उसके बाद में यहाँ पर आप अपना पासवर्ड सेट कर सकते हो और फिर आपके नंबर पर एक ओ टी पी आएगा जिसे आपको यहाँ पर वेरीफाई करना होगा। बाद में यहाँ पर आपको कैश लोन पर जाना पड़ेगा और यहाँ पर आपका जो भी के वाई सी है उसे कंप्लीट करना होगा। वो एकदम सिंपल है, तो यहाँ पर अग्री दे दीजिए, लैंग्वेज सिलेक्ट करके नेक्स्ट कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना पैन नंबर डालना होगा और नीचे प्रोसीड पर क्लिक करना पड़ेगा। और उसके बाद में यहाँ पर आपको जो भी आधार कार्ड का नंबर है वो डालना होगा और अपना आधार जो नंबर रहता है उसे डालने के बाद नीचे प्रोसीड करना होगा। और उसके बाद में यहाँ पर आपका जो भी आधार है उसको वेरीफाई करने के लिए आपके रजिस्टर्ड नंबर पर एक ओ टी पी आएगा। तो ये ओ टी पी आ गया तो उसको डाल के यहाँ पर मैं वेरीफाई कर लेता हूँ। दोस्तों उसके बाद में गो टू कैश लोन पर आपको क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पर अमाउंट लिखना होगा, फॉर एग्जांपल पाँच हज़ार, और यहाँ पर आपके बारे में सारी डिटेल्स आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी होगी। मैं अपने हिसाब से कर लेता हूँ और बाद में यहाँ पर आपको नीचे क्लिक करना पड़ेगा और फिर यहाँ पर आपको I confirm करना होगा और आपका जो भी बैंक का स्टेटमेंट है उसे यहाँ पर अपलोड करना होगा, यानी कि लास्ट तीन मंथ का स्टेटमेंट यहाँ पर अपलोड हो रहा है मेरा। और उसके बाद में यहाँ पर अपलोड हो गया और उसको हम वेरीफाई कर देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। और फिर यहाँ पर notify me when it's approve पर क्लिक करना है, यानी कि लोन अप्रूव हो जाए तो आप मेरे को नोटिफाई करना है, ऐसे बताना है। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि यहाँ पर हमारा पाँच हज़ार रुपये का लोन अप्रूव हो गया। तो अभी इसे मैं डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट या फिर इसी के अंदर वॉलेट में कर सकता हूँ। तो यहाँ पर उसका पूरा सेक्शन लेटर हम देख सकते हैं कि true balance की True Credit की मदद से हमको लोन मिला है। तो ये सारी चीज़ें आप अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा ताकि आपको इसके रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में अच्छी तरह से पता चल पाए। तो उसके बाद में आप नीचे टेक लोन पर क्लिक करेंगे और वॉलेट या फिर बैंक अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि इसे मैंने डायरेक्ट अपने वॉलेट के अंदर ट्रांसफर कर दिया है। तो अभी इसका रीपेमेंट करने के लिए आप रीपे बटन पर क्लिक कर सकते हो, इसका डायरेक्ट नेट बैंकिंग की मदद से रीपेमेंट भी कर सकते हो, या फिर काफ़ी सारे और भी पेमेंट के ऑप्शन आपको भीम यू पी आई वगैरह मिल जाएंगे। तो इसका फर्स्ट पेमेंट यहाँ से मैं करके आपको दिखा देता हूँ और फिर यहाँ पर सक्सेस पर क्लिक करना पड़ेगा और इसका जो भी पेमेंट है वो यहाँ से हो जाएगा। तो यहाँ पर मेरा पेमेंट सक्सेसफुली हो गया। अभी इसके डिटेल्स में यहाँ पर रिसीव के तौर पर देख सकता हूँ कि यहाँ पर मैंने इसका पेमेंट कर दिया है और इसका जो भी स्टेटमेंट होता है उसे भी यहाँ से मैं डाउनलोड कर सकता हूँ। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप भी true balance ऐप की मदद से अपने लिए लोन ले सकते हो। और दोस्तों इसका पेमेंट आप रीपे बटन का यूज करके कर सकते हो और इसका पेमेंट आपको तीन महीनों के अंदर करना कंपलसरी रहेगा। अगर आप अपनी लोन का पेमेंट अच्छी तरह से टाइम टू टाइम कर देते हो तो नेक्स्ट टाइम आप जब भी लोन लेने जाते हो तो वहां पर आपको ज्यादा अमाउंट का लोन भी मिल सकता है और उसी के साथ में आपका जो भी सिबिल स्कोर होगा वो भी इंप्रूव होता रहेगा ताकि आपको अच्छे से अच्छे अमाउंट का लोन मिल सके।
तो दोस्तों मैं आपको यही कहना चाहता हूं कि अगर आपको भी अपनी लाइफ के अंदर पैसों से लेके प्रॉब्लम है तो आज ही true balance app को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करिए और अपनी पैसों की प्रॉब्लम को दूर करिए। इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए लिंक मैंने आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोस्तों मुझे आशा है कि आज का वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल साबित हुआ होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपसे फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ।